हेलो गाइस स्वागत है अब सबका मेरी चैनल पर सो गाइस जिसके पास भी यह वाला एंप्लिफायर है आठ टैंजिस्टर वाला जिसमें की सरफ चार टैंजिस्टर को अडियो एंप्लिफाई करने के लिए यूज क्या जाता है तो अगर वो मेरे भाई इन आठो लगते क्योंकि यहां पर जो एक मिनिट यह जो सेगंड वाला टैंजिस्टर है इसको पाउर सप्लाई के लिए यूज कर जदा इसको चलाने के लिए बुलुटूथ पैनल को तो क्या होता है कि एक चैनल पर दो हम चारों को पैनल कर लेते हैं लेकिन एक चैनल पर नहीं कर कर पाते हैं तो उसी चीज का सल्यूशन में लेकर आया हूं आज इस वीडियो में चोटा सा वीडियो है हो सागे तो पूरा देख लीजिएगा तो गाइस यह हैं बहुत सल्यूशन यह है सबनेट वन टो मतलब बाड़ा वोड का रिगुलेटर आइसी जिसको हम यूज करें करेंगे इस बी पैनल और मैक के लिए जो छोटी सी बूट लगा रका है उसको पावर देने के लिए तो अभी जो यूस्वी पैनल को पावर दी जाती है जिस टैंड जिस्टर से उसके बदले बो पावर आप यह बाला ऐसी हमारा देगा तो अभी जो इस यह छोड़ी सी बोर्ट को चलाने के लिए और इस भी पैनल को चलाने के लिए जो बाड़ा वोल्ट बनाना पड़ता है वो टैंजिस्टर बनाता है लेकिन हम उसकी जगा पे इसको यूश करेंगे अ कि अब यह देख सकते हो कि यह वाला जो क्यापसिटर का प्लस है आपको यहां से प्लस उठा के इसकी इंपूट में डाल देना है और बीच बाला जो ग्रांड रहेगा वो ट्रैंसफर्मर की जीलो बाले ग्रांड पर लगा देना है और बूम लेकिन जरूरी नहीं है कि कहीं भी जहां परे 12 फोर से ज्यादा बोलम में मिल रही है मतलब कि आप इसकी जो इनुपूट पिन है उखाए मैकसिमाम 35 बोल्त सकते हैंół 1.5 एंपियर में तो 35 वोल्ड नहीं मिलेगा तब भी चल जाएगा तो आपको फुले बॉर्ड में ढूनना पड़ेगा कि कहां पे जो है 20 या 25 वोल्ड आ रहा है तो उस वोल्ड को आप उठा के सिरेश की इंपुट में डाल देंगे तब भी कम चल जाएगा और आपको आइप प्रता रहे तो इसका डुट में बहुत है और गाइस इस कंद्शन के साथ साथ हरे इन पोड़िंल ने क्नेकशन जो आपको कड़ना है अगर वोला कानेक्शन अब नहीं करते तो आपका आई मसवरी अपकी टैंजिस्टर को इनपुट मिलेगा ही नहीं तो वह वाला कनेक्शन बहुत ही जरूरी है अगर आप वह वाला कनेक्शन नहीं करते हो तो इस कनेक्शन का कोई फाइदा नहीं करनेगा सो गाइस मैंने यहां पर बोट को चेसी में से अलग कर लिया है और यह आईसी को लगा जहें बड़े से हीट सिंग के साथ तकि जड़ा हीट ना हो तो अभी मैं आपको समझा ही देता मतलब समझा देता हूँ थोड़ा बहुत यह जो इसका फरस्ट लेग है यहां पर हमें दे इस से लेके 25 वोल्ट या फिर उससे जड़ा दे सकते हुआ को दिकर नहीं तो मैं जो है इसको फोल्ट यहां से दूंगा यह आप देख सकते हो यह प्लास डायोट का और यही वाला जो पॉइंट है यह बीच वाला पॉइंट है और यह वाला यह माइनस और यह प्लास तो इक्शनहे हमारी टेंशी स्टर को मिलती है यहां से यह देख सकतू simple wire तो यह जो टैनिस्टर को लगती है तो वही bên में उठा यहां पर लगा दूंगा आइसी की फर्स्ट पिन पर या फिर आप यह जो एलेडी यहां पर लगी हुई है यहां से भी प्लस माइनस उठा के आप वहां पर लगा दे सकते हो तब भी आपका जो है काम बन जाएगा ऑगर आपको यहां से भी नहें देना है मतलब आप सोच रहा हो कि भाई नहें श्कलें और से यह थे देखे तो उसका भी मतलब इसके लिए भी एक laatstah है कि आपको बोड़ में कहीं से भी 25 वोल्ड होना है 25 24 21 को इसा भी रहे तो वो आपको फूरे बॉर्ड में से ढूनना है और जहां पर भी मिल जाए 20 या 25 वो उठा के आपको आइसी के फ़र्स्ट पीन में डाल देना है लेकिन में जो है यहीं पर मतलब यह बाला लागा दूंगा यह ग्रीन बाल ग्राउंड है और उसके साइड में जो है वो टैंजिस्ट को लग जा रहा है तो मैं उसी को उठा के लगा दूंगा आइसी के फ़र्स्ट पीन पे तो चलिए लगाते हैं सुगास मैंने आइसी को बॉर्ड में सालक कर लिया है यह अब देख सकते हो और उसके जो साइड में है यह बाले उसके वायर्स और मैंने इसको इसके साथ पैनल कर लिया है मतलब की बेस के साथ बेस इमिटर के साथ इमिटर और कलेक्टर के साथ कलेक्टर तो अभी सेट को बैसे बड़िया से उन तो होगी नहीं मतलब की बोड अन हो जाएगा लेकिन हमारा पैनल नहीं होगा तो मैंने स्विच अन कर दिया है और स्पीकर को कनेक्शन मिल चुकी है यह लैट भी जल चुकी है लेकिन हमारा जो ब्लुटूथ पैनल है बो अन नहीं हुआ तो चलिए फ अब को जो है कर फिस टर के प्लास में से प्लास उठाना है और उतलब कि यहां पर ट्रैंसफ फोर्मर की जिरो लगा हुआ है जिरो का बाइर वहां से आपको माइनस लेना है और आपका काम हो जाएगा या नहीं तो फिर आप बोड में से कहीं से भी बाड़ा सोडी 20 तो चलिए अभी कनेक्शन करता हूं मैं तो चलिए गाइस कनेक्शन करते हैं तो यह है इनपुट इस यह वाला नहीं इसकी कोई जरूरत नहीं है हमें हमें बस इसकी जरूरत है है यह अब देख्शन इगने दिए कि थोड़ा से शोल्डर लगाई लेता हूं मैं तार्ड में तेक्षे से लग जाए तो एक बार फिर ठीक से देख लो यह हमारा डायोट का यह वाला माइनस यह और यह देखो यह वाला बीच का है और यह प्लास तो यहीं से जो है हमें लेना है और यहीं से टैंजिस्टर को भी लगता था तो इसी को हम उठा के यहां पर लगा देंगे आईसी की फर्स्ट पिन पर लेकिन यह जो है ठीक से लग नहीं रही है लेकिन कोई बाद नहीं लगा देंगे बड़ी असे तो यह हमारा इंपुट लग चुका है तो चलि यह भी ग्राउन लगा लेता हूं, मैं यह ग्राउन के लिए वायर गर्वायर देख सकते हो, यह ग्रीन वाला यहीं पर लगेगा हमारा ग्राउंड, तो मैं इसको लगा लेता हूं, तो यहां पर लग चुका है ग्राउंड का वायर अभी हम इन्पूट लेंगे इस बाड़ा वोल्ड आइसी में से तो यह जो पहले ही लगा हुआ था यहां पर यॉलो वायर यहां पर तो इसी को में जो है आट पूट में लगा दूँगा बाड़ा वोल्ड आसी के आट पूट में तो हमें फाइब फॉल्ड के लिए इंपूट मिल जाएगा बाड़ा वोल्ड और वो फाइब वोल्ड से हम अपना इसमें पैनल को चलाएंगे, तो मैं इन्पूट को लगा देता हूँ शड़ी क्या ही बोले यार इसका इंपूट इसका इंपूट गड़बर हो जाता है तो यहां पर लवा देता हूं में आर्टपूट तो इससे जो हमारी 7805 के आएसी है उसको बाड़ा वोल्ट इंपूट मिल जाएगा और वो अपनी आर्टपूट में 5 वोल्ट आउट करेगा तो हमा बद्रे सका व्लकी में नाद में एक प्रिकोड़ा वागट बकिये जो आपको करना है और अगर वो अब पने ही करतेएक तो क्या हो सकता है मैं आपको अभी दिखाता हूँ विडियों में ने करिक renew हैरन किये लیता हूं कर दीत हो मैं तो मैं और आपको ओन करके दिखाता हू यह लगा दिया मेंने इंप्लिफायर का कॉट स्विच करते हैं और यह देखो गाइस हमारा यह देख सकते हो आप सो गाइस अभी बहुत छोटी सी कनेक्शन कर लेता हूं जो मैंने आपको वीडियो की स्टाइटिंग में बताई थी और वो कनेक्शन है कि हमें 7805 को बाड़ा फोल्ड देने के अलाबा भी जो हमारी बेस ट्रेबल के सरकिट होती है उसको भी बाड़ा फोल्ड की सप्लाई देनी पड़ती है ताकि बेस ट्रेबल में लगा हुआ ट्रैंजिस्टर काम कर सके और वो कनेक्शन आपको यहां पे देना है यहां पे एक रेजि चड़का तो उसको उधर से मिल जा रही थी लेकिन अब जो है हमें अलग से यहां पे देना पड़ेगा बाड़ा फोल्ड सप्लाई और यह सप्लाई भी हमें इसी में से देना होगा मतलब यह 7812 EC में से देना पड़ेगा तो मैं लगा देता हूं इसको और अगर आप यह का आपका तो इंप्लिफार ओन हो जाएगा लेकिन अपकी जो में पाउर टैंजिस्टर है उनको इनपुट नहीं मिलेगा तो गाइस में यह कनेक्शन कर लिया है ऐसी में से और एक तार लगा के यह अब देख सकते हो इसको यहां पर लगा दिया है रेजिस्टेंस की इस तड दाए मिल रही है और दूसरी बात कि अभी मेरे एक चैनल पे चार और एक चैनल पे चार टैंजिस्टर को मैंने पर लिक कर लिया है तो अभी इसमें में फोरॉम्स का भी लोड डाल सकता हूं टैंजिस्टर ज़्यादा हीड नहीं होंगे तो मैं अभी आपको एम्प्लीफायर चला के दिखा देता हूं बस आज के भीड़ो में इतना ही भीड़ो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अभी जली से हेटफन लालो सांड टे इतना है किम भूलादाइं हॉ सितरा लोलाइं हु जिन्ध एलादा को LIVE कर दो सेले किम भूलादाइं हॉantwort कर दे लोड़ी ठीला तो रादा पो शजीक हॉ किम भूलादाइं हॉ और रादाâte हु खुन्या जम्हदन TC कर दो कीis कीजिए से ने कीजिए भकि barking का क्या कंग कर दूए का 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 किजिए हमें अजय को स्ग्सक्र